Exercise 12.4 का सेकेंड क्वेश्चन। सेकेंड क्वेश्चन में दिया है use the follow use the given algebraic expressions to complete the table of number patterns. यहाँ देखो एक टेबल दिया हुआ है आपको। इस टेबल में जो पहला कॉलम है वो तो सीरियल नंबर लिखा हुआ है 1 2 3 4 5 6। जो दूसरा कॉलम है वहाँ पर कुछ आपको एक्सप्रेशंस दिया हुआ है, जैसे कि पहला एक्सप्रेशन दिया है टू एन माइनस वन, और उसके बाद आप आगे बढ़ोगे तो तीसरा एक बड़ा कॉलम है टर्म्स का, और उसमें फिर सब कॉलम बना हुआ है। तो ये जो टर्म्स है इसका क्या मतलब है, जो पहला टर्म है, ठीक है, फर्स्ट टर्म का मतलब यहाँ देखो अगर एन का वैल्यू वन पुट करेंगे तो उसका आंसर वन आएगा। फिर उसके बाद वाले कॉलम में लिखा हुआ है सेकेंड, तो जो टू एन माइनस वन है वहाँ पर अगर वैल्यू टू पुट करेंगे, ठीक है, तो उसका आंसर आएगा थ्री। वैसे ही थर्ड कॉलम में जो थर्ड पोजीशन है, ठीक है, थर्ड कॉलम का मतलब थर्ड पोजीशन हो गया, अगर इसी एक्सप्रेशन में टू एन माइनस वन में थ्री पुट करेंगे तो उसका आंसर फाइव आएगा। इसी तरीके से ये पूरा सीरीज बना हुआ है, सब कॉलम बने हुए हैं, तो कुछ कुछ कॉलम में आपको नंबर मिसिंग दिया है। जैसे कि पहले क्वेश्चन में पहला जो प्रॉब्लम है उसमें हंड्रेड्थ टर्म पूछ रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब ये होता है कि अगर एन के जगह हंड्रेड पुट किया जाए तो उसका आंसर कितना आएगा। वैसे आप सेकंड क्वेश्चन में देखोगे तो फिफ्थ, फिफ्थ पोजीशन में क्या आएगा, फिफ्थ टर्म कौन सा होगा या टेंथ टर्म कौन सा होगा और हंड्रेड्थ टर्म कौन सा होगा। तो जो जो पोजीशन खाली है उसको हमको फिल करना है, ठीक है। चलो इसको अपन वाइट बोर्ड में सॉल्व करते हैं। देखो मैं यहाँ पर कॉलम ड्रॉ करके नहीं बना रहा हूँ, वो ड्रॉ करने की ज़रूरत भी नहीं है, आपको सिर्फ टर्म फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो अपन देख लेते हैं, जैसे सेकंड का जो पहला एक्सप्रेशन दिया हुआ है, पहला एक्सप्रेशन है टू एन माइनस वन। अब आपको ये देख लेना है उस टेबल में कि कौन-कौन सा, अ, जो टर्म है वो खाली है। तो यहाँ पर हंड्रेड्थ जो टर्म है, हंड्रेड्थ टर्म फाइंड आउट करना है, हंड्रेड का जो पोजीशन है वो खाली है। तो कैसे करेंगे, यहाँ पर एन का वैल्यू हो जाएगा वन, एन का वैल्यू यहाँ पर पुट करते हैं, पुटिंग, सॉरी एन का वैल्यू हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है, वन नहीं हंड्रेड, क्योंकि हंड्रेड पोजीशन हमको फाइंड आउट करना है। Putting n is equals to hundred in this expression, तो ये हो गया two into hundred minus one, two into hundred कितना होता है, टू हंड्रेड माइनस वन, तो ये आ गया वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन। तो इस एक्सप्रेशन का जो हंड्रेड टर्म होगा या हंड्रेड पोजीशन में उसका आंसर वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन आएगा, ठीक है। वैसे ही देखते हैं आगे सेकंड प्रॉब्लम, इसका जो सेकंड एक्सप्रेशन दिया हुआ है, इसका सेकंड एक्सप्रेशन है थ्री एन प्लस टू, और यहाँ पर हमको फाइंड आउट करना है फिफ्थ टर्म टेंथ टर्म और हंड्रेड टर्म, यानी कि फिफ्थ, फिफ्थ पोजीशन में क्या आएगा, टेंथ में क्या आएगा और हंड्रेड में। अब इस पोजीशन का क्या मतलब है, अगर एन की जगह फाइव पुट किया जाए तो आंसर कितना आएगा, अगर एन की जगह टेन पुट किया जाए तो आंसर कितना आएगा, और एन की जगह हंड्रेड पुट किया जाए तो आंसर कितना आएगा। तो एक एक कर लेते हैं। <clears throat> अगर एन की जगह फाइव पुट करेंगे, ठीक है, फाइव अगर पुट करते हैं, पुटिंग यहाँ पर ऐसा लिख लेते हैं, putting n is equals to five, तो फिफ्थ टर्म हमको मिल जाएगा। ये हो गया three into five plus two, three five ज़ा फिफ्टीन प्लस टू, आंसर आ गया इसका सेवनटीन। तो फिफ्थ टर्म का आंसर होगा सेवनटीन। आगे इसका टेंथ टर्म है, तो पुटिंग अब यहाँ पर इसी एक्सप्रेशन में, ठीक है, इस एक्सप्रेशन में टेन पुट करते हैं, putting n is equals to ten, तो टेंथ पोजीशन में कितना नंबर आएगा वो पता चल जाएगा। तो यहाँ पर पुट करेंगे इस एक्सप्रेशन में three into ten plus two, three ten हो गया थर्टी प्लस टू, आंसर आ गया थर्टी टू। तो ये टेंथ पोजीशन में इसका आंसर आएगा थर्टी टू। ठीक है, वैसे ही अब हंड्रेड पुट करके देख लेते हैं, putting n is equals to hundred, यहाँ पर इसी एक्सप्रेशन पुट करेंगे, ये हो गया three into hundred plus two, तो ये हो जाएगा three hundred plus two, three hundred two इसका आंसर होगा। ठीक है, आगे इसका थर्ड एक्सप्रेशन देखते हैं। थर्ड एक्सप्रेशन में क्या दिया हुआ है, थर्ड एक्सप्रेशन है फोर एन प्लस वन, और यहाँ पर जो खाली है सेम वही खाली है, फिफ्थ टर्म, टेंथ टर्म और हंड्रेड टर्म। ठीक है, फिफ्थ में क्या आएगा, टेंथ में क्या आएगा और हंड्रेड में क्या आएगा, ये फाइंड आउट करना है। तो अगर एन का वैल्यू फाइव रहेगा तो आप देखो four into five plus one, four five ज़ा ट्वेंटी प्लस वन हो गया ट्वेंटी वन, फिफ्थ पोजीशन में या फिफ्थ टर्म इसका ट्वेंटी वन होगा इस सीरीज का। और अगर टेंथ फाइंड आउट करना है तो टेन पुट करेंगे, putting n is equals to ten, तो ये हो गया four into ten plus one, four ten हो गया फोर्टी प्लस वन, आंसर आ गया फोर्टी वन, यानी कि टेंथ जो टर्म है वो फोर्टी वन होगा। अब हंड्रेड टर्म इसका फाइंड आउट करते हैं, तो हंड्रेड के लिए पुट करेंगे hundred, putting n is equals to hundred, इसी एक्सप्रेशन में पुट करते हैं, फोर इंटू हंड्रेड, एन की जगह हंड्रेड आ गया प्लस वन, ये हो गया four into hundred, four hundred plus one, four hundred one इसका आंसर हो गया। ठीक है, मैं इसको रब करता हूँ, एक दो और बचे उसको भी सॉल्व करते हैं।
सेकेंड का जो फोर्थ प्रॉब्लम दिया है या फोर्थ एक्सप्रेशन दिया है वो है सेवन एन प्लस ट्वेंटी। तो इसमें भी फिफ्थ, टेंथ और हंड्रेड टर्म फाइंड आउट करना है। तो पहले फिफ्थ टर्म देखते हैं, फिफ्थ टर्म क्या आएगा। फिफ्थ टर्म के लिए एन का value put n is equals to five, तो ये हो जाएगा seven into five plus twenty, seven five हो गया thirty five, thirty five plus twenty हो जाएगा फिफ्टी फाइव, यानी कि फिफ्थ टर्म जो होगा इसका, ठीक है, फिफ्थ टर्म हो जाएगा फिफ्टी फाइव। उसके बाद इसका टेंथ टर्म फाइंड आउट करना है, तो टेंथ टर्म निकाल लेते हैं। टेंथ, अ, टर्म कितना होगा, एन का वैल्यू अब टेन हो जाएगा, तो seven into ten plus twenty, seven ten ज़ा सेवेंटी प्लस ट्वेंटी हो गया नाइन्टी, ठीक है। अब उसके बाद हंड्रेड टर्म भी फाइंड आउट करना है, तो यहाँ लिख लेते हैं इसका टेंथ टर्म आ गया नाइन्टी। अब लिख लेंगे हंड्रेड टर्म इसका कितना आएगा। हंड्रेड टर्म देखते हैं, इसमें एन का वैल्यू हंड्रेड पुट करना है, seven into hundred plus twenty, N के जगह हंड्रेड आ गया, तो ये हो गया seven into hundred seven hundred plus twenty seven twenty आ गया इसका आंसर, ठीक है। सेवन ट्वेंटी इसका टेंथ हंड्रेड पोजीशन में इसका answer seventh, sorry seven twenty आएगा। फिफ्थ प्रॉब्लम देखते हैं। फिफ्थ प्रॉब्लम दिया है एन स्क्वायर प्लस वन, ये एक्सप्रेशन है एन स्क्वायर प्लस वन। अब यहाँ पर जो हमको फाइंड आउट करना है सिर्फ फिफ्थ और टेंथ टर्म फाइंड आउट करना है। फिफ्थ और टेंथ टर्म का मतलब अगर एन के जगह फाइव पुट किया जाए तो क्या आंसर आएगा, और अगर एन के जगह टेन पुट किया जाए, सॉरी टेंथ नहीं है, हाँ टेन पुट किया जाए तो क्या आंसर आएगा। तो पहले फिफ्थ टर्म फाइंड आउट करते हैं। फिफ्थ टर्म, फिफ्थ टर्म में एन का वैल्यू फाइव पुट करेंगे, यहाँ पर एन है, एन का हो गया फाइव स्क्वायर क्योंकि एन स्क्वायर है, प्लस वन, फाइव स्क्वायर का मतलब five into five plus one, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव प्लस वन आंसर आ गया इसका ट्वेंटी सिक्स, यानी कि फिफ्थ टर्म जो होगा इसका ट्वेंटी सिक्स होगा। टेंथ टर्म भी फाइंड आउट कर लेते हैं। टेंथ टर्म के लिए एन का वैल्यू टेन पुट करना पड़ेगा, put n is equals to ten, इसी एक्सप्रेशन में पुट करेंगे तो टेन का स्क्वायर प्लस वन, टेन का स्क्वायर मतलब टेन इंटू टेन प्लस वन, तो टेन टेन ज़ा तो हंड्रेड हो गया, प्लस वन ही हो गया हंड्रेड एंड वन, ये आ जाएगी टेंथ पोजीशन जो इसका है या टेंथ टर्म होगा वन हंड्रेड वन, ठीक है। तो इसी के साथ, अ, ये एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो गया है, ये चैप्टर भी कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। ये सेकंड क्वेश्चन कंप्लीट हो गया इसका, ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। आगे आने वाले वीडियो से नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे।